Good morning student, class 9th maths. हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर 12 एरियाज। आज हम करेंगे इस चैप्टर के 12.1 एक्सरसाइज और इस एक्सरसाइज का हम सॉल्व करेंगे question number first. Question number first आपके पास गिवन है, a traffic signal board indicating school ahead is an equilateral triangle with side A. मतलब आपके पास एक ट्रेंगल है। सबसे पहले कैसा ट्रेंगल है? इक्विलेटरल, मतलब जिसकी तीनों साइड कैसी है? इक्वल है। क्लियर? मतलब जिसकी तीनों साइड इक्वल है उस ट्रेंगल की एक साइड उन्होंने क्या दी है? ए। सपोज ये ए दे दी, लेकिन हमारे पास ट्रेंगल कैसा है? इक्विलेटरल, जिसकी तीनों साइड इक्वल है। अगर उस ट्रेंगल की एक साइड ए है तो हर एक साइड भी कितनी होगी? ए होगी। अब देखिए, find the area of the signal board using Heron's formula. मतलब हमें एरिया फाइंड करना है, लेकिन किससे फाइंड करना है? हीरोज फॉर्मूले से, right. If its perimeter is 180, perimeter क्या होता है? तीनों साइड का एडिशन कितना होता है? 180, राइट। तो पेरीमीटर गिवन है। What will be the area of the signal board, मतलब what will be the area of the signal board, मतलब हमें क्या फाइंड करना है? एरिया फाइंड करना, लेकिन हीरोज फॉर्मूले से। क्लियर? अब देखिए, सॉल्यूशन करते वक्त सबसे पहले आपने डायग्राम बनाया ये वाला, राइट, जिसमें आपने बता दिया तीनों साइड कितनी है, ए। क्यों? क्योंकि साइड ए क्या है, गिवन गिवन दे के रखी है, और ट्रेंगल कैसा है? इक्विलेटरल, इसलिए उसकी हर एक साइड कैसी है? इक्वल है, राइट। तो देखिए, given side of the signal board A, signal board की साइड कितनी दे के रखी, ए दे के रखी है। Clear? Perimeter of the signal board, perimeter कितना होता है? तीनों साइड का एडिशन, राइट, मतलब थ्री ए। थ्री ए कहाँ से आया? मतलब A plus A plus A, perimeter का मतलब होता है, और पेरीमीटर कितना गिवन है? 180, राइट। तो A plus A plus A कितना हो गया? थ्री ए। तो कितना हो गया? Three A equals to one eighty, right. तो देखो वन एटी अपॉन में कितना आ जाएगा? थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री सिक्स जा एटीन और ज़ीरो। It means ए की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई? 60 सेंटीमीटर। ए मिल गया आपके पास।
I hope आपको ये समझ में आ गया थ्री ए कहाँ से आया। अगर कंफ्यूजन हो तो आप यहाँ लिख लेना A plus A plus A equals to, right. तो ये हो जाएगा three A equals to one eighty, clear. अब ये तो हो गया, साइड मिल गई हमें सिक्सटी। अब हमें क्या लगाना है, हीरोज फॉर्मूला, क्योंकि ए मिल गया। अब हीरोज फॉर्मूले में हमें एक एस की रिक्वायरमेंट रहती है, राइट। यहाँ पे मैं बता देती हूँ, एस इक्वल्स टू होता है A plus B plus C by two, right. ये फॉर्मूला होता है। एस हमेशा आपको निकालना पड़ेगा हीरोज फॉर्मूले में, जितनी भी साइड है सबका एडिशन डिवाइडेड बाय टू। तो देखिए हमारे पास ट्रेंगल में कितनी साइड है, तीन, एक होती है ए, दूसरी बी, तीसरी सी। लेकिन हमारे पास यहाँ ट्रेंगल में तीनों साइड, तीनों साइड कैसी इक्वल है, मतलब तीनों कितनी है, ए। तो ये हो जाएगा A plus A plus A divided by two, it means कितना आ गया, three A by two. S की वैल्यू कितनी मिल गई, three A by two, right. अब हम लगाएंगे by using Heron's formula, right. तो सबसे पहले आपको एस निकालना है, एस निकल जाए उसके बाद लिखना है by using Heron's formula, right. Area of the triangle signal board will be, area, area बराबर कितना हो जाएगा, ये है फॉर्मूला सबसे मेन, और इसको बोलते हैं हीरोज फॉर्मूला। हो सकता है कि आपको ऑब्जेक्टिव में पूछ लें राइट the और हीरोज फॉर्मूला या Heron's formula is dash dash dash, तो आप लिखेंगे अंडर रूट एस, पहले ब्रैकेट में एस माइनस ए, दूसरे ब्रैकेट में एस माइनस बी, तीसरे ब्रैकेट में एस माइनस सी। इससे भी आप एरिया फाइंड कर सकते हो, राइट। ये फॉर्मूला है। अब हम वैल्यू पुटअप करेंगे। देखिए ए आपके पास गिवन है और एस आपने निकाल के बता दिया, क्लियर। अब देखिए अंडर रूट एस की प्लेस पे आपने रखा थ्री ए बाई टू रखा, फिर bracket again S minus A, तो ये लिखा three A my three A by two minus A, क्योंकि ए की वैल्यू कितनी है, ए ही है, साइड है ना ए बी सी तीनों साइड, और तीनों साइड हमारे पास क्या है, ए है। यहाँ पे फिर एस की प्लेस पे रखा थ्री ए बाई टू, फिर बी की प्लेस पे रखा ए, एस की प्लेस पे रखा थ्री ए बाई टू, फिर सी की प्लेस पे रखा ए। वैल्यू पुटअप कर दी यहाँ पे। अब देखिए थ्री ए बाई टू तो मैंने एज it is रखा, ये तीनों ब्रैकेट कैसे है, सेम है। देखो three A by two minus A, calculation कर लेते हैं तो क्या करेंगे, एलसीएम ले लेते, तो ये हो जाएगा three A minus two A, तो three A minus two A में से गया तो कितना बचा ए, तो कितना आ जाएगा ए बाई टू। तो देखिए यहाँ पे ए बाई टू लिखा है, मतलब इस ब्रैकेट का कैलकुलेशन मैंने ये करके बताया तो ये आ गया ए बाई टू। ये भी three A by two minus A तो ये भी ए बाई टू, ये भी three A by two minus A है तो ये भी ए बाई टू आ गए, A by two A by two.
क्लियर। अब देखिए आगे, अब ये थ्री ए बाई टू, तो देखो थ्री मैंने देखो ये सब ऐसा है, three A by two into में ए बाई टू इंटू में ए बाई टू इंटू में ए बाई टू, राइट। तो देखिए ये थ्री मैंने एज इट इज़ लिखा है। ए कितने दिख रहे हैं ऊपर, वन टू थ्री फोर, तो यहाँ मैंने लिखा ए की पावर फोर, राइट। डिवाइड में टू कितने दिख रहे हैं, देखो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, फोर एट टू जा सिक्सटीन, तो डिवाइड में सिक्सटीन आ गया, मतलब ये हो गया अंडर रूट में थ्री ए की पावर फोर सिक्सटीन। क्लियर, ये वैल्यू हो गई। अब इसके बाद देखिए जो रूट के अंदर वैल्यू दो बार है वो बाहर कितनी बार आ जाएगी, एक बार, राइट। तो ये under root three as it is, A कितनी बार है अंदर, फोर बार, तो बाहर कितनी बार लिखेंगे, दो बार, राइट। इसके बाद हम ये लिख सकते हैं, दो बार लिखेंगे, और सिक्सटीन का हमारे पास क्या हो जाएगा, under root four, right. A अंदर चार बार है तो बाहर कितनी बार लिखेंगे, दो बार, और सिक्सटीन मतलब फोर फोर जा सिक्सटीन, तो एक बार फोर बाहर आ जाएगा, राइट। अब कितना बच रहा है यहाँ पे, ए स्क्वायर, तो देखिए ये लिखा root three A square divided by four रख दिया, राइट। लेकिन हमें क्या फाइंड करना है, एरिया। तो देखिए रूट थ्री बाई फोर मैंने एज इट इज़ लिखा, राइट, यहाँ लिख दिया root three by four as it is. और ए आपके पास कितना मिला था, सिक्सटी, तो ये ए इंटू ए मतलब ए स्क्वायर है तो सिक्सटी इंटू कितना हो जाएगा, सिक्सटी, राइट। तो देखिए ये रूट थ्री बाई फोर, तो देखो यहाँ टू टू जा ये हो जाएगा थर्टी, फिर टू वन जा ये हो जाएगा थर्टी, तो थर्टी इंटू थर्टी कितना हो जाएगा, नाइन हंड्रेड, और साथ में कितना है रूट थ्री, तो ये हो जाएगा नाइन हंड्रेड रूट थ्री। और हमेशा याद रखना है कि एरिया हमेशा काय में आता है, स्क्वायर में आता है, राइट। मतलब यहाँ पर आपकी वैल्यू कितनी आ गई, स्क्वायर में आ गई, राइट। तो यहाँ पर आपका आंसर आ गया nine hundred root three centimetre square, और ये हो गया इस क्वेश्चन का आंसर। Thank you.